साथियों, कोरोना संकट का सामना करते हुए, नए संकब के साथ मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्णा कर रहा हूँ यह आर्थिक पैकेज आत्मा निर्भर भारत अभियान की एहम कड़ी के तौर पर काम करेगी साथियों, हाल में सरकार ने कोरोना संकट से जुड़ी जो आर्थिक गोश्णाय की थी जो रिजर्व बैंक के फैसले थी और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है उसे जोड़ दें तो यह करीब करीब 20 लाद करोड रुपिय का है 20 लाद करोड रुपिय का है यह पैकेज भारत की जिरिवी का करीब करीब 10 प्रतिशत है इन सब प्ये जरिये देश के विबिन वर्गों को आर्थिक ववस्ता की कडियों को 20 लाद करोड रुपिय का संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा 20 लाद करोड रुपिय का है पैकेज 2020 में देश की विकास यात्रा को 20 लाद 2020 में आत्मंदिर भर भारत अभियान को एक नई कति देगा आत्मंदिर भर भारत के संकल्प को सित्थ करने के लिए इस पैकेज में लैंड, लेबर, लिक्विडिटी और लॉज सभी पर बल दिया गया है यह आर्थिक पैकेज हमारे कुटेर उत्योग, ग्रह उत्योग, हमारे लगू, मन्जोले उत्योग हमारे MSME के लिए है जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है जो आत्मंदिर भर भारत के हमारे संकल्प का मजबूत आधार है यह आर्थिक पैकेज देश के उस स्रमित के लिए है देश के उस किसान के लिए है जो हर स्विती, हर मौसन में देश वास्यों के लिए दिन रात परिश्णम करना है यह आर्थिक पैकेज हमारे देश के मद्धिम वर्ग के लिए है जो इमांदारी से टेक्स देता है देश के विकास में अपना योगदान देता है यह आर्थिक पैकेज भारती उत्योग जगत के लिए है जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित हैं कल्षे शुरू करके आने वाले कुछ दिनों तर वित्मंत्री जी द्वारा आपको आत्मा निर्भर भारत अप्यान से प्रेरित इस आर्थिक पकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगी साथियों आत्मा निर्भर भारत बनाने के लिए बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ अब देश का आगे पढ़ना अपने भी वारी ले आपने भी अनुभव किया है कि बीते च्छे वर्षों जो रिफॉर्म्स की उनके कारण आज संकट के हिस समय भारत की व्यवस्थाएं अधिक सक्षम अधिक समर्थ नजर आई परना कौन सोच सकता था कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी वो पुरा का पुरा गरीब की जेब में किसान की जेब में पहुंच पाएगा लेकिन यह हुआ वो भी तब हुआ कि जब तमाम सरकारी दफ्तर बंद थे कि ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे कि जंद्रवन आधार मोबाइल जेए एम जेंगी त्री सक्ति से चुड़ा सिर्फ एक रिफॉर्म था जिसका असर हमने अभी देखा अब रिफॉर्म्स के उस दायरे को व्यापक करना नहीं कि रिफॉर्म्स खेती से जुड़ी पूरी सप्लाइट चेन में होंगे ताकि किसान पी ससकते हो और पविश में कोरोना जैसी किसी दूसरे संकत में घ्रशी पर कम से कम असर हो कि रिफॉर्म्स रेश्टनल टैक्स सिस्ट्प शरर और स्पस्ट नियम कानू उत्तम इंफर्ट्रक्टर समर्थ और सक्षम हुमन डिसोर्स इच और मजबूत फाइनचल सिस्टम के निर्माण के लिए कि रिफॉर्म्स बिजिनेस को प्रोसाइट करेंगे निवेश को आंकर सब्सक्राइब करेंगे और मेकिन इंडिया के हमारे संकर को सशक्त करेंगे साथियों आत्म निर्वर्दा आत्म बल्द और आत्म विश्वास से ही संभव है आत्म निर्वर्दा ग्लोबल सप्लाइज चेन में कडीस पर्था के लिए भी देश को तयार करेंगे और आज ये समय की मांख है कि भारत थर्ष पर्था में जीतेगी ग्लोबल सप्लाइज चेन में बड़ी पूमिक आने पाए इससे समझते हुए आर्थिक पर्थेज बहिए अनेक प्रावधान की लिए इससे हमारे सभी सेक्टर्स की एफिशंसी बढ़ेगी और क्वालिटी भी सुनिश्चित होगी साथ्यों यह संकट इतना बड़ा है कि बड़ी से बड़ी व्यवस्ताएं इन भी लेकिन इने परिस्ट्यतियों में हमने देश ने हमारे घरीब भाई बहनों की संगर्श सक्ति उनकी संयम सक्ति का भी दर्शक किया है खास कर हमारे जो रेड़ी वाले भाई बहन थेला लगाने वाले पट्ली पर सामान वैचने वाले जो हमारे स्रमी साती है जो इस घौरों में काम करने वाले भाई ने इस दवरा बहुत कश्ट जेली तपश्या किया जाक किया है ऐसा कौन होगा जिसने उनकी अनुपस्तिति को महसूस नहीं किया कि अब हमारा कर्तब्य है कि उन्हें ताकत्वर बनाने का उनके आर्थी हितों के लिए कुछ बड़े कि इसे ध्यान में रख़े हुए गरीव हो प्रवासी मज्जूर हो कि पशुपालव हो हमारे मचुवारे साथी हो संगटिक छेत्र से हो या संगटिक शेत्र से हर तपके के लिए आर्थी पकेज में कुछ महत्वपूर थैसलों का ऐलान किया जाले है साथियों कोरोना संगट में हमें लोकल मैनुफेक्चरिंग लोकल मार्केट लोकल सप्राइब चेंग इसका भी महत्वत परापर समझा दिया है संगट के समय में लोकल ने ही हमारी दिमाड पुरी की है हमें इस लोकल ने ही बचाया है लोकल सिर्फ जरुरत है बलकि हम सब भी जिम्मेदारी है समय ने हमें सिखाया है कि लोकल को हमें अपना जीवन मंत्र बनाना ही आपको आज जो ग्लोबल ब्रैंट्स लगते हैं वो भी कभी ऐसे ही बिल्कुल लोकल थे लेकिन जब वहां के लोकों ने उनका इस्तेमाल शुरूद किया उनका प्रचाहर शुरूद किया उन्ती प्राणिंग की उन पर घर्व किया वो प्रोडक्स लोकल से ग्लोबल बन गए इसलिए आज से हर भारतवासी अपने लोकल के लिए लोकल बनना है लोकल के लिए लोकल बनना है न सिर्फ लोकल प्रोडक्स करिने हैं बल्कि उनका गर्व से प्रचाहर भी करना है मुझे पुरा विश्वास है कि हमारा देश ऐसा कर सकता है आपके प्रयास होने तो हर बाह आपके प्रति मेरी स्रथा को और बढ़ाया है कि मैं गर्व के साथ एक बात मैसुष करता हूं कि याव करता हूं कि मैंने आपसे देश खादी खरीदने का आग रहते हैं यह भी कहां था कि देश के हैंलूम वर्कर्स को सपोर्ट करें आप देखिए बहुत ही कम समय में खादी और हैंलूम दोनों को ही डिमांड और विक् इतना ही नहीं उसे आपने बड़ा प्राणवी बना दिला बहुत चोटा सा प्रयास्त लेकिन परणाम मिला बहुत अच्छा परणाम मिला साथियों सभी एक्सपर्स बताते हैं साइंटिस्स बताते हैं कि कोरोना लंबे समय तक हमारे जीवन का हिस्सा बना रहे लेकिन साथ ही हम ऐसा भी नहीं होने दे सकते कि हमारी जीन्दगी सिर्फ और सिर्फ पर गिर्द्वित ही जिमण पर लिए अब मास्त पहनेंगे नहीं कि लेकिन अपने लक्षों को दूर नहीं होने देंगे इसलिए लोगडाउन का चौथा चरह लोगडाउन फूर पूरी तरह नए रंग रूप वाला होगा नए नियमा वाला होगा राज्यों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं उनके आधार पूर लोगडाउन फूर इससे जुड़ी जानकारी भी आपको अठारा मईस से पहले दी जाएए मुझे पूरा भरोसा है कि नियमों का पालन करते विए हम करोना से लड़ेंगे भी और आगे भी बढ़ेंगे साथियों हमारे यहां कहा गया है सर्वग आत्म वशम शुखा अर्था जो हमारे वश में हैं जो हमारे नियंत्रण में हैं बढ़ी सूख है आत्म निर्भरता हमें सुख और संतों देने के साथ साथ सशक्त भी करती है 21 सदी भारत की सदी बनाने का हमारा ताइट्व आत्म निर्भर भारत के प्रण से ही पुरा इस ताइट्व को 130 करोड देश्वास्व की प्राण सक्ति से ही उर्जा मिलें आत्म निर्भर भारत का ये यूग हम भारत वासी के लिए नूतन प्रण भी होगा नूतन प्रवभी होगा अब एक नई प्राण शक्ति नई संकल्प सक्ति उसे लेकर के हमें आगे पढ़ता है जब आजार विचार कर्तव भाव से सराबोड कर्मरता की पराकाश्टा हो कौशल्य की पूजी वो तो आत्म निर्भर भारत बनने से कौन रोख सकते हैं हम भारत को आत्म निर्भर भारत बना सकते हैं हम भारत को आत्म निर्भर बना कर रहें इस संकल्प के साथ इस विश्वास के साथ मैं आपको बहुत बहुत शुकामनाई देता हूं आप अपने स्वास्त का अपने परिवार अपने करीपियों का जरूर जान रखिए बहुत बहुत धन्यवाद